मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि E नाम वाले लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके करियर के बारे में। मित्रों, साल 2022 में आपके करियर के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। साल 2022 के शुरुआत में आपके करियर के क्षेत्र में आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। आने वाले समय में आप अपने काम एवं अपने मेहनत के दम पे अपना पहचान बनाएंगे। मित्रों, आप में से जो भी जातक व्यापारी हैं, कारोबारी हैं, तो आने वाले समय में आपके व्यापार के क्षेत्र में आपकी तरक्की बहुत ज़्यादा होगी। वैसे आप में से जो भी जातक नौकरी करते हैं तो साल 2022 में आपके नौकरी के क्षेत्र में भी आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। आने वाले समय में आपके ऑफिस में आपकी तरक्की होगी। आपके पद में, आपके सैलरी में कुछ वृद्धि अवश्य होगा। मित्रों, आने वाले समय में जो आपके सहकर्मी हों, जो आपके कर्मचारी हों या जो आपके सीनियर हों, इन लोगों के साथ अपने संबंध को आपको मजबूत करना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आपको इन लोगों का सपोर्ट मिलता है तो आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक बेरोजगार हैं एवं साल 2022 में यदि आप नौकरी करना चाहते हैं तो नौकरी के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ अवश्य देगा। साल 2022 में यदि आप नौकरी की तलाश करते हैं तो आपको नौकरी अवश्य मिलेगा। मित्रों, इसके बाद है आपका आर्थिक जीवन यानी कि आपका फाइनेंशियल कंडीशन। मित्रों, साल 2022 में आपका आर्थिक जीवन सामान्य तौर पे सही रहेगा। इस वर्ष में पैसे कमाने के लिए आपको नए-नए स्रोत मिलेंगे। इससे पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था तो साल 2022 में रुके हुए पैसे को प्राप्त करने का प्रयास आपको करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आप कोई घर जमीन, गाड़ी या कोई भी लग्जरी चीज खरीद सकते हैं। इसके अलावा आप में से बहुत से जातक आने वाले समय में अपने पैसे को गहना जेवर के ऊपर में भी बहुत ज़्यादा खर्च करने वाले हैं। मित्रों, साल 2022 में यदि आप कहीं भी पैसों का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ अवश्य देगा। लेकिन आने वाले समय में यदि आपकी शिक्षा की बात करें तो आने वाले समय में अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के ऊपर में समय के दुरुपयोग से आपको बचना चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने कीमती समय को बर्बाद करते हैं, अपने समय के महत्व को यदि आप नहीं समझते हैं तो साल 2022 में आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में परेशानी का सामना आपको अवश्य करना होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो साल 2022 में प्रतियोगी परीक्षा में आपको भाग लेना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपके शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो आने वाले समय में अपने घर परिवार के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या हो तो आने वाले समय में उस परेशानी को इग्नोर करने से आपको बचना चाहिए। आने वाले समय में अपने घर की परेशानी को आपको दूर करना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको प्रतिदिन नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें एवं इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें। धन्यवाद।